प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विभिन्न जिलों के डी एम से बातचीत करेंगे। जिलों में सरकारी योजनाओं और कार्यक्रमों के कार्यान्वयन की प्रगति और वर्तमान स्थिति पर प्रत्यक्ष प्रतिक्रिया लेंगे। यू पी में विधानसभा चुनाव को लेकर बी जे पी ने शुरू किया मेगा प्रचार। सी एम योगी ने लखनऊ से चार सौ तीन रथों को किया रवाना। ये रथ हर विधानसभा में घूमेंगे, पार्टी के पक्ष में माहौल बनाएंगे। प्रियंका गांधी ने चुनाव के बाद गठबंधन की परिस्थिति होने के सवाल पर कहा कि उनकी पार्टी इस पर विचार करेगी, लेकिन बी जे पी को छोड़कर बाकी सभी पार्टियों के लिए गठबंधन के दरवाजे खुले हैं। दिल्ली में अभी जारी रहेगा वीकेंड कर्फ्यू, ऑड इवन के तहत ही खुलेंगी दुकानें। एल जी ने खारिज किया ढील का प्रस्ताव। कोरोना की तीसरी लहर उफान पर, देश में पिछले चौबीस घंटे में तीन लाख सैंतीस हजार नए केस सामने आए, जबकि चार सौ अट्ठासी लोगों की मौत हुई। एक्टिव केस इक्कीस लाख से ज्यादा हैं। देश भर में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का खतरा तेजी से बढ़ रहा है। देश में उनतीस राज्यों में ओमिक्रॉन के मामले दस हजार से ज्यादा हैं। Haryana में कोरोना की डरावनी रफ्तार जारी है। एक दिन में नौ हजार छह सौ पचपन नए केस सामने आए, बारह मरीजों ने दम तोड़ा। एक्टिव केस बासठ हजार से ज्यादा। सबसे ज्यादा गुरुग्राम में तीन हजार पांच सौ नौ नए केस दर्ज किए गए, तीन मरीजों की मौत। दिल्ली में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के दस हजार सात सौ छप्पन नए केस सामने आए। एक दिन में अड़तीस की मौत हो गई। दिल्ली में सत्रह हजार चार सौ चौरानवे मरीज रिकवर भी हुए। गुरुग्राम में कोरोना के दो हजार आठ सौ पैंतालीस नए केस सामने आए हैं। चौबीस घंटे में दो हजार एक सौ पचहत्तर मरीज रिकवर हुए, दो की मौत हो गई। एक्टिव केस की संख्या चौबीस हजार से ज्यादा है। फरीदाबाद में चौबीस घंटे में कोरोना के एक हजार एक सौ सोलह नए केस सामने आए हैं, जबकि एक्टिव संक्रमित केसेस बारह हजार से ज्यादा हैं। रेवाड़ी जिले में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के तीन सौ बासठ नए संक्रमित मरीज मिले हैं, जिससे कि जिले में कोरोना के एक्टिव केस एक हजार सड़सठ हो गए हैं। दो दर्जन से ज्यादा चिकित्सकों समेत अन्य स्वास्थ्यकर्मी भी संक्रमित, इलाज जारी है। गृह मंत्री अनिल विज करनाल में छब्बीस जनवरी को आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शिरकत करेंगे। राष्ट्रीय ध्वजारोहण कर परेड की सलामी भी लेंगे। पलवल की तरफ से आने वाले भारी वाहनों पर आज रात दस बजे से लेकर तेईस तारीख दिन के करीब डेढ़ बजे तक प्रतिबंध लगाने के लिए पुलिस ने जारी की एडवाइजरी। गणतंत्र दिवस पर रिहर्सल परेड के चलते लिया गया फैसला। पेंशन बनवाने को लेकर धक्के खा रहे बुजुर्गों के लिए विधायक नरेंद्र गुप्ता ने अपने कार्यालय में कैंप का आयोजन किया। शिविर में बुजुर्गों की पेंशन बनाने के लिए कागजातों के सत्यापन के साथ ही मेडिकल जांच भी हुई।
पृथला से विधायक नयनपाल रावत ने गांवों को बड़ी सौगात दी है। विधायक ने छियासी लाख की लागत से ग्रामीण क्षेत्र की तीन सड़क निर्माण की शुरुआत कराई है, जिससे कि दर्जनों गांवों को आने जाने में आसानी हो। अंबाला नगर निगम ने कांग्रेस भवन के बाहर प्रॉपर्टी टैक्स बकाया का नोटिस चिपका दिया। प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने पत्र लिखकर नोटिस को गलत कहा। कहा एक इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग पर कमर्शियल की तर्ज पर नोटिस लगाया गया। दिल्ली एन सी आर में कड़ाके की ठंड के साथ बारिश की दोहरी मार। राजधानी में देर रात से हो रही है हल्की हल्की बारिश। आज का न्यूनतम तापमान ग्यारह डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान। सर्द हवाओं के बीच में होने वाली इस बारिश से ठंड और ठिठुरन बढ़ गई है। दिल्ली, गाजियाबाद, इंदिरापुरम, नोएडा, दादरी, ग्रेटर नोएडा, गुरुग्राम, फरीदाबाद, मनेसर और बल्लभगढ़ में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। आज अधिकतम तापमान सत्रह डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। न्यूनतम तापमान दस डिग्री सेल्सियस रहेगा। सुबह की सापेक्षिक आर्द्रता छियानवे फीसदी और दोपहर की आर्द्रता पिचासी फीसदी रहने का अनुमान है। बीती आधी रात से हो रही बरसात ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। फसलों को भी भारी नुकसान हो रहा है, खेत जलमग्न है। दोबारा से हो रही बरसात ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है। रतिया के गांव खाई में एक निजी कंपनी का मोबाइल टावर लगने से गांव वालों में रोष है। टावर लगने के काम को लेकर गांव वाले लामबंद हो गए हैं। निजी कंपनी के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। गुरुग्राम के भोंडसी इलाके में टेंट के गोदाम में आग लग गई, करोड़ों का नुकसान हुआ है। एक दर्जन के करीब फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर पहुंची। हालांकि राहत की बात यह है कि जनहानि नहीं हुई। कैथल में करोड़ों का किसान क्रेडिट कार्ड घोटाला उजागर हुआ है। एक करोड़ तैंतालीस लाख के फर्जीवाड़ा में छह और लोगों पर केस दर्ज। आरोपियों ने फर्जी दस्तावेजों पर लोन लेकर हड़प लिए थे इक्यानवे लाख चवालीस हजार। तारदेव इलाके की बीस मंजिला इमारत में आग लग गई। दो लोगों की मौत के बाद यह आंकड़ा बढ़कर सात तक पहुंच गया। सात लोगों की मौत के बाद करीब दर्जन भर लोग अस्पताल में भर्ती हैं। आग बुझाने की कोशिशें शुरू की गईं। शादी के तीन साल बाद प्रियंका चोपड़ा बनी मां। सरोगेसी से हुआ बच्चे का जन्म। दो हज़ार अठारह में अमेरिकी गायक निक जोनस से शादी की थी।